हाई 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 हुँ हलो एबरीवान, मैं आपका दोस्त अनित वाग तो आज मैं मिलवाऊंगा दोस्तो मेरा एक भाई से जो कि आत्ताविरा से आ रहा है और ड्राइविंग करता है उसका कुछ काम से यहां राउल के लिए मैं आया हुआ है हनुमान बाटिका में तो वो जैसे ही आएगा मैं मिलवाऊंगा उससे और मेरे को फोन किया था बोल रहा कि आ रहा हूँ मैं भहिया तो मैं अभी लेने जाओंगा उसको सास सत्रा चौक पे तो मेरा भाई को रिसीप करने के लिए मैं जाओंगा तो अंकित को मैं बोला कि अंकित जल्दी से रेडी हो जाओ रिशीब करने के लिए जाएंगे यहीं 717 चौक पे तो देखिए अभी अंकित नहा के रेटी हो गया है और हम दोनों अभी जाएंगे लेने के लिए तो वो जैसे ही निकलेगा वहां से मेरे को फोन करे गार मैं उसको बुला हूं कि 1717 चौक पे पहुंचके मेरे को फोन करना कि धर जो है वह नस्दिक जिए 1020 से तो वहां बोला कि थोड़ा आ जाना भी आमेर फोन करने से बोला तो वो अभी आ चुका है दोस्तों मेरे को फोन किया था और मैं जा रहा हूं साफ 17 चौक पे लेने के लिए आज साफ 17 चौक पे लेने के लिए तो मैं जैसे ही वहाँ पर गया दोस्तों वहाँ पर 177 चौक में खड़ा हुआ उसको फोन किया तो मेरे को बुला कि हाँ इधर मैं खड़ा हूँ वह उस साइट में खड़ा है और बुला कि गाड़ी घुमा के मैं आ रहा हूँ आप वहीं पर वेट करो तो वहीं अंकीत और मै हम दोनों वहीं पर ही खड़ा हो गए वो लोकोन गाड़ी बैक करके देखिए ले के आ रहे हैं यह जो वाइट कलर का जो गाड़ी आ रहा है वो ही गाड़ी है जो की मेरा भाई आताविरा से जो आया है वो और उसका एक दोस्त दोनों आये हैं साथ में और यह लोकोन नहीं रुकेंगे आज साम को ही पार्टी अटेंड करके रिटेंड चले जाएंगे साधी का प्रोग्राम में आये हैं ऐसा तो बोल रहा था देखिए यही है वो तो देखिए दोस्तो यही चांद है जो कि अप्ताविरा से आया है मेरा भाई है मेरा मौसी का लड़का छोटा वाला तो अप्ताविरा जो है यहां राउलकरा से करीब जो है दोसो प्लस हो जाएगा और यह लुकुन बाई रोड आये कार में तो कार से मान के चलिए कि लगभग धाई से तीन घंटा का सफर है यह और यह उसका दोस्त है जो की साथ में आया है चांद का तो घर में थोड़ा दीरी बैटने का बाद मैं बादचीत किये हम लोकून कोर्डिंग और दीए सब पीने के लिए उलकुन को सब बाथ चीत करने का बाद पिर हम लोग अभी निकल रहे है यह आईजीएच होस्पिटल के लिए क्योंकि मेरी सास जो है उनको एडमिट किये ह है उनका भी तबीयत खराब है तो से लिए हम लोग अभी मैं उसको बोला कि चांद को चल थोड़ा आई जीएच चलते हैं और देख के आएंगे तो चांद में और दीदी करके हम लोग तीनों गए आई जीएच हॉस्पिटल देखने के लिए और वहां हॉस्पिटल में कुछ समान दर्कार था जो कि हम लोग घर से लेके गए जैसा कि बाल्टी उल्टी बाल्टी साबू में जो भी है वो सब लेके गए तो अभी हम लोग जाएंगे दोस्तो और एक ठोडीदी का घर में और वह दीदी जाएंगे साथ में उनका ड्यूटी है वह आईच हॉस्पिटल म तो हम लोग अभी ये और एक दीदी का घर गए और वहां से एक साथ हम लोग अभी जा रहे हैं आई जेज होस्पिटल दीदी का ड्यूटी भी है और हम लोग वहां रुकेंगे थोड़ा देरी और वहां से फिर जल्दी जब आएंगे तो चान यहां से फिर रिटन जाएगा स आदी घर में और वहाँ पहुचने का बाद दोस्तो हम लोग पार्किंग के लिए ये जगा ढून रहे थे तो गाड आया और बोला कि इधर पार्किंग नहीं है वो बैक साइट में आप उधर पार्किंग है आप वहाँ जाके पार्किंग कर सकते हैं तो हम लोग वहाँ गाड़ी पार्किंग किये और पार्किंग करने के बाद ये हॉस्पिटल का अंदर अभी आ चुके है और जा रहे हैं ये मेरी सास्त जो है उनको देखने के लिए तो अभी हम लोग दोस्तों ये आईजेच का फिमेल वाट जा रहे हैं और इधर लिफ्ट में भेड़ था तो हम लोग सीड़ी से ही उपर गए तो अभी ये नर्स आई हुई है और इनका जो बलड शेंपल है वो ले रही है तो अभी हम लोग ये हॉस्पिटल से अभी निकल चुके हैं बाहर और मैं और चांद दोनों जा रहे हैं जहां पे गाड़ी हम लोग पार्क पार्किंग में रखे थे और वहां से जा के दोस्तों चांद मेरे को घर में छोड़ देगा और वो फिर चला जाएगा तो हम लोग पेड़ का नीचे गाड़ी रखे थे क्योंकि पेड़ का नीचे रखने से गाड़ी जो है ज्यादा हीट नहीं होगा और पार्किंग जो है देखिए यह पार्किंग है और यहां पे सिर्फ हॉस्पिटल स्टाप का ही पार्किंग का अलाउड है तो हम लोग दोनों अभी हॉस्पिटल से निकल के जा रहे हैं और चांड जो है दोस्तों मेरे को घर में ही ड्रॉप कर देगा और वो चला जाएगा जहां पर आया था वो हन्मान बाटी का जो साधी घर एटेंग करने के लिए आया था तो मेरा वीडियो अगर आपको दोस्तों अच्छा लग रहा है तो लाइक कमेंट सेयर करिए और साथी साथ सस्क्राइब करके बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजे ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहुच सके और अभी चांड निकल चुका है जाने के लिए झाल